एक पहले की लास आप लोगों ने ली है बहुत अच्छी बात है पहले का लिक्चर यूट्यूब पर भी डला हुआ है हमारा है ना जिसने नहीं लिया है वो देख ले ना इसने वह बहुत ज्यादा पहले ली था कि हिंदी भाषा का विकास तो बहुत बूर की बात है पूरे विश्विकी भाषाओं को कितने दो लेकर आए हैं, दूसरा पाट लेकर आए है, मतलब second वाला पाट तो definitely जरुरी है कि आप पहले वाला भाग जरूर देखे ले है नशल्य जितना आपको सब्सक्राइल बात है पर पहले वाला भाग ज़्यादा इनमें जो हमारा जो आता है वो क्या आता है या कौन सा आता है शतम के तहट हम लोग आते हैं यह इरानी वर्ट था मैंने आपको बताया था यहां के अगर हम बात करें हमारा जो परिवार है वो कौन सा है आर या इंडो ग्रीक इंडो इरानी हम बोल सकते हैं याने कि अगर भाषा परिवार जो है यह हमारा जो उप परिवार है उप शाखा है किसकी उप शाखा थी मैं आपको बताई थी तो यह उप शाखा थी भारोपी परिवार के किसकी थी दोस्तों भारोपी जो भाषा परिवार हमारा था भारोपी भाषा परिवार इस भाषा परिवार की उप उपशाखा कोंची उपशाखा ये वाली इंडो-ईरानि के तहत हमारी हिंदी आती है पहली चीस्त पर यह हो गई थी इस हिंदी के विकास में हमने बात के थी आपको पता है कि अभी के अगर हम बात करें तो भारत वर्ष में जनरली दो भाशा परिवार है दोस्तों उत्तर भ हमारे भारत है पहले ने जगते हैं नोग्सा टाहर का तो पहली चीज कि भारत जो है या हिंदी जो है भारत की वह भार्वपी भाषा परिवार के इंडो-ईरानी उपशाखा में आती है, ठीक है इसको आप प्याल रखेगा, फिर हमने बात कि आरे रोग जब मद्धेशया से कुछ इधिहासकर उनको यूरेशया का निवासी मानते हैं, मद्धेशया का मानते हैं, जब लोग वहाँ से भारत म आए तो यहां आने के बाद वो सब्त सेंदव प्रदेशों में बसे ऐसा माना जाता है सब्त सेंदव मतलब सिंदु और उसकी सायक नदिया साथ है ना तो यह साथ जो सायक नदिया थी सिंदु के साथ की ये सारी जो नदिय थी इनके आसपार जो उस समय के लोग आखे बसे आरे लोग जो आरेंस जो आखे बसे इन आर्यों से जिस भाषाओं के उत्पत्ती हुई वो भाषाया कहलाती है आरे भाषा परिवार के अंत्रपर आती है या फिर भारत इरानी परिवार के दर आती है अब प्राचिन आर्य भाषा परिवार, मध्यकाली नार्य भाषा और अध्वनिक आर्य भाषा, तीन भागों मिभाज़त करें, तीनों की बात हम आगे करेंगे, या रखेगा, तीके इसके लावा अगर बात करें, कि भारत में वर्तमान जो हिंदी का सुरूप है, वो कहां से निक निकल के आया है तो वह निकल के आया है आर्य भाषा परिवार में हिंदी की आधी जननी हिंदी की किसको माना जाता है दोस्तों हिंदी की आधी जननी किसको माना जाता है यह माना जाता है संस्कृत को किसको माना जाता है संस्कृत संस्कृत को हिंदी की आधी जननी माना जाता है ूपर जो भारोपि भाषआ पर यह आती है आगे गी बात करें भार्ति-ा रे- भाषशाओं के तीन कालों में इसको भाजत किया जाता है मैंने चानव यहाब है आपको बता था कि सबसे पहले अगर आप देहेंगे तो प्राचीन समय भार्ति-ारे- यह समय हो गया, यह जो एक हजार वर्षों का जो समय है, इसमें प्राचिन भारतियारे बश्या आती, देखो अब 1500 इसा पूर्व की यह लोग बात कर रहे हैं, इसा पूर्व से मतलब यह है, कि इसा से पहले, इसी का जो हमारा केलेंडर चल रहा है, इस केलेंडर से पहले, मैं का मतलब यह पूर्व, इसा से पूर्व, इसा से पूर्व का मतलब क्यों हो गया, 2000 साल तो लगभग इसा को हूँ है, और उससे भी पहले कितने साल, 1500, तो लगभग कितने साल पहले की बात हो रही है, यह बात हो रही है, लगभग आज से 3500 वर्ष पहले की बात हो रही है, आज से, वर्तबान से, आज से, आज से पेतिस सो साल पहले भारत में प्राचिन भारती आरे भाशा आई, और इस प्राचिन भारती आरे भाशा में जो भाशा आती है, वो आती है आपकी संस्क्रत, कौन से आती है दोस्तों, संस्क्रत, हाला कि अभी आपन आगे देखेंगे, क इसापूरू का मतलब क्या हो गया लगभग धाई हजार साल पहले तक मतलब कितना साल के डिफरेंस हो गया है यहां पर एक हजार बीच के एक हजार साल के हम बात करें यहां ठखेगा तो इसापूरू का मतलब क्या हो गया दोस्तों इसापूरू का मतलब हो गया इसा से पहले इसा से पहले का मतलब यह कि 2000 साल तो इसाग हो गए हैं और उससे भी हम पहले की बात कर रहे हैं, जितने साल भी पहले की बात करें, ठीक है, यहां पर मैंने बोला है 1500 इसापूर्व का मतलब क्यों हो गया, 2000 और 1500, याने कि 3500 साल पहले, ठीक है, हम 3500 साल पहले का इतिहास देख तक हैं दो पांसो इसपीन का मतलब कितने साल पहले की बात में से कहां आज से 2000 साल पहले से लेके तो 1000 साल पहले के बीच याने कि 500 इसवी के बीच कौन सी बाशा को बाटा है अमने असमें मध्य कलें भारतियारे बाशा और थर्ड नमबर के आती है आपकी आधुनिक भारतियारे बाशा याने कि एक हजार 2020 से लेके अब तक चेक है दोसको इस वी का जो पहले वाला पार्ट होता इसको अंग्रिजी में अगर आप देखेंगे ना तो इसको बीसी बोलते हैं बीसी का मतला होता है बीफॉर क्राइस्ट बोलते हैं बीसी इसमें गन्फ्यूज मत होना इसको इंगलिश में इस यूस होता है जनरली इंसे इंटी किताब में आगर आप देखते हैं इंग्लिश मेडियम वालों को दिक्कत ना इसने में आपको बता दी 1500 BC to 500 BC यह था आपकी जो प्राचीन जो इंशेंट जो भारती आरिभाशा थी यहां यहां दखेगा फिर हम बोलेंगे 500 इसा पूरु से म बारतिमान तक क्या है और यह आधवनिक भारतियाह भाषा है आगे बढरते सबसे फिले में बात करते हैं प्राचीन भारतिया भाषा M, मैंने अभी आपको बताएं कितने से समय तक कि में रखेजींप इसा पूर्व से 500 इसा अर्व थीक हैं यहां तक बटिक ऑन perso से 500 तक म प्राचिन भारतियारी बाचा आप साछे उसहां कोई-ई-ध। नमबर फेट देख पा रहा है वह देग संस्रत है। टोटल कि वर्षोय तक सब्सक्राइब फैसे तो पहले वाला जो पांसो तैमजी्ट फैस своil500- His वाला इस काल में रिगवेद की रशन होई, वेरियम मोरेड़े किस की रशन हुगी थी? आपको बता है, हमारे कुल कितने वेध हैं? चार रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद और अथरवेद, इन चार वेदों में सबसे पहला वेद, सबसे प्राचीन वेद, सबसे प्रमुख वेद कौन सा है, रिगवेद, इसलिए इस समय को रिगवेद काल भी कहा जाता है, याद रखेगा, तो इसमें, इस वेदिक संस्क्रत में किस रशना, किस की रशना होई, रिगवेद की रशना होई, ये भी याद रखेगा, पहली ची पूर्दक इस काल में पुराण अथरवेद उपनिशद या जो अनिवेद हैं हमारे या विभिनी जो गरंथ थे हमारे उनकी रशना हुई दोस्तों है ना याने कि आपके अनिगरंथ अनिवेद अन्य जो ब्रह्मन गरंथ है वो है ना हमारे पुराण है आपको पता कितने बुराण होते हिर। 108 हमारे उपनिशद है छे वो वेदां होते हैं होते ओप यह भी आप लखेगा ठीक तो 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 प्राचिन भारति है इसको कितने भावम माटा जाता है दो एक वेदिक संस्क्रत एक लोकिक संस्क्रत जिसमें विशेशकर अभी रिगवेद की रखना हुई और लोकिक संस्क्रत जिसमें अन्य भ्राह्मन ग्रंथ आ गए हमारे जैसे तीनों वेद बचे हुए अठारा पुरान आपके उपनिशद आपके और अन्य क्रंथ आगे दोस्तों कहा न शाम्यें यह था आपका प्राचिन भारतियार 시작 हम आगे आए आए आगे आए मद्यकान भारतियारेः बचे आपको बता है मद्यकालिन भारतियारे बचे कहा से कुरूई थी यह शुरूई थी 500 इसा पूर्व से एक हजार इसवी तक याद रखेगा अच्छे से पांसु इसा पूरु से एक हजार इसवी तक मतलब कितने भागों मटी है तीन मतलब कुलमिला के पंदरा सु सालों तक ठीक है तीन भाग कौन कौन से इस काल में भी तीन भाशा है थी जो निमने के थी संस्क्रत के बाद जो भाशा आई विशेशकर नमबर एक वो थी आपकी प्रतम पराकरत काल में मान जाती है पाली कौन से मान जाती है पाली संस्क्रत के जस्ट बाद जो भाशा आई पाली और आप देखेंगे कि पांसु इसा पूरु के बाद एक प्रमुख धर्म भारत वर्ष में और दुनिया में फेला और वो प्रमुख धर्म था आपका बॉध्ध धर्म कौन सा धर्म था दोस्तों बॉध्ध है ना बुधिस में अगर हम बात करें तो भगवान जो बुध्ध है इनकी जो देश भाषा है इनकी जो भाषा है इसके जो गदेश है ये किस भाषा मानेगा है पाली भाषा मानेगा है चीक है याद रखेगा इसे मगदी के नाम से भी जाना जाता है ये भी आप याद रखेगा पाली भाषा अब देखो यहाँ difference क्या थोड़ा से ना आपको बता देखो यह है और यह क्यों आई पाली का change क्यों हुआ आपको थोड़ा सा ही समझा देखो पाली का change हो है कि हमारे ब्रह्मन ग्रंध चल रहा थे यह सब अब यह सब काई में संस्क्रत में अब मुझे आते संस्क्रत का गयां हर किसी को होना संभ़व तो नहीं हिए कि हर किसी को संक्रत का गया नहीं है था अपने एस आपसे और अपने एशाप से बताथा था अब वो सही बता रहा निहीं बता रहा मैं जो बाते करूंगा, वो सारी की सारी बाते जो हैं, वो सारी की सारी जो बाते होंगी, वो बाते कौन सी भाषा में होगी, सामाने बोल चाल की भाषा है, उसमें हो, और सामाने बोल चाल की भाषा होने से, बेनिफिट क्या था, बेनिफिट यह था, कि लोगों को बाते जो आउम से संजम्झ में आणे थें और जो उब्धेशी दे रहे थे जो ग्रंफ देशने के विध्यारती है और भाशन देने के लिए और आपसे करें और पूरा conversation और इंगलीष में आपसे करें आपको किया समझ में आयेगा कुछ भी समझ में आयाई इफिनिट उसी प्रकार से जैसी प्रकार से हैं यहां इंगलिष के विभ्धियारते बेठे हों और यह क्लास में कोई विकती आये और सुद्ध हिंद्धी में अगर बाते करें तो भी समझ में आना बाते हैं आदे से जादा शब्द उपर से नीचे से निकल जाना है तो यहीं होना है तो यहीं चीज है यहां पर है कि गोतम बुद्ध ने बेसिक चीज पकड़ी और कौन सी भाशा में अपने उपदेश दिये पाली भाशा में यह याद जो 24 वे तीर्थे करा है महावीर स्वामी इनके समय पे जेन धर्म ने जादा अपना प्रचार पसार पाया तो भगबान महावीर के सारे जो उपदेश है यह यह जेन साहित्ती जो है वो किस भाशा में है वो है प्राक्रत भाशा में कौन सी भाशा में है प्राक्रत तो अब देखो यहां क्या हुआ थार्ड नम्मर पर आती है आपकी यह अब ब्रंश कौन सा काल आता है दोस्तों अब क्या हुआ महाविर स्वामी के बाद यह बोलू मैं इस समय के बाद 500 इसवी के बाद 500 इसवी के बाद भारत वर्ष में मुस्लिम आकरमन शुरू हो गए जो अर महमुद गजनभी का नाम आपने सुना हो इन लोग का भारत में आना याना शुरू हो गया मतलब आने याने से मतलब इन लोग के आकरमन शुरू हो गया बाहरी आकरमन विदेश आकरमन शुरू हो गया जब यह अरब आकरमन शुरू हुए भारत में तो हमारी यह जो भाशा को काफी हद तक नुकसान हुआ कि यह जो आकरमेंड कारी आया इन लोगों ने कुछ आदा दूरा छेत्र जीता करा तो उन चेत्रों में जो अर्भी और फार्सी भाषा है अपनी चलाई उन भाषाओं से हमारी इस इन भाषाओं को टकराना था उनके टकराने से क्यों राज-क पढ़ने वाले लोग थे यह इस भाषा से निकलने वाले जो लोग थे उन लोग सामने एक यक्ष परशन आ गया गया हमें तो यही सूज नहीं पढ़ रही है संस्कृत पाली पराक्रत आप अर्भी भार्षी कहां से पढ़ें यह बड़ी समस्या आई तो इसमें क्या हुआ कि कुछ शब्द हमारे तुकले तूटे कुछ नए शब्द हमने अपना है इसकारण से इन दो भाषाओं का बड़ा नुकसान हो और इन दोनों के भाषाओं के तूटने से बिगडने से एक नहीं भाषा का जन्म हो गया और वो नहीं भाषा के कह लाई देखिए अपबरंच का मतलब क्या है और बिगड़ा हुआ सुरूप किस चीज का इन चीजों का इन भाशा पाली और आगई गाने से इनका जो बिगड़ा हुआ रूप आया अरब आकरमंड के कारण वह किस भाशा के रूप में बदला आगे खाने सवाज़ें दोस्ता अपबरंच में से ही मूल रूप सागर देखा जाए तो अपब्रंच के ही जब टुकड़े हुए अपब्रंच भी जब बटी तो अपब्रंच से ही हिंदी की उत्पत्ति भी ऐसा माना जाता है कौन सी भाषा बनी हिंदी मगर क्या हुआ इसी बीज में छोटा सा एक और आती है बात और वो आ का मतलब क्या हो गया अपब्रंच का भी अपब्रंच इसका मतलब क्या हो गया तो कि अपब्रंच का मतलब क्या था बिगड़ा हुआ रूप किसका हुआ बिगड़ा हुआ रूप यह था और इसका बिगड़ा हुआ रूप क्या हो गया तो अपब्रंच का भी अपब्रंच और अवहट ठीक है यहाँ पर एक और चीज जोड़ लेता हूँ संस्क्रत कितने भावों बाट गई वेदिक लोकिक पाली में किसके उपदेश है प्राकरत में अपब्रंच का मतलब क्या होता है बिगड़ा हुआ और अवट का मतलब क्या हो गया अपब्रंच का भी अपब्रंच आगई दोस्तों कहा नहीं समझ में आगए वड़ जाते नेक चीज़ प्राते हैं अपब्रंच 500 ECV से 1000 ECV यह वही समय है पूरा का पूरा जब भारत में अरभी आकरमन हो रहे थी इस भाषा में सहित्ति का आरंभ स्वेंभू कवी के द्वारा पूरा जिसके बारे में आगे देखेंगे है ना कनापा यह लोग प्रसिद्य जो किस भाषा के रशनाकार थे अपब्रंच भाषा आगे कहानी समझें दोस्तों फिर आती है आपकी अवहट जिसको हम लोगों ने क्या कहा था अवहट को इसको हमने कहा था अपब्रंच का भी अपब्रंच कहा था देखो यह लिखाए अवट अपशब्द का विक्रत रूप है इससे अ इस काल के प्रमुग रशनकार में अब्दुर रह्मान आते हैं ने संदेश रासक अब देखिया आगे मुस्लिम राइटर अगर देखा जातों दामदर पंडित आते हैं जिन्होंने उक्ति व्यक्ति प्रक्रण लिखा है जो तीशवर ठाकुर आते हैं वर्ण रतना कर अपभरंज और अवट इस एक लंबे समय के बाद हजार एस्वी में जाके एक हजार एस्वी मतलब आज से लगबक कितने साल पहले अभी दोजार चल रहा है तो आज से लगबक कितने साल पहले एक हजार एक हजार साल पहले हमारी हिंदी जो आज हम इस रूप में देख रह आदि जन्नि कोन सी, कहां से श्रू हुई थी सारी गहानी के शुरू हुई थी। तो आदि जन्नि नी हुई। चीकिने अफ़छ इस भारत में अलग अलग टुक्डों के रूप में, अलग-अलग नाम से जानी आती थी, अपभरंश कहीं पे शोर्ट सेनी के रूप में प्रसिद्य थी, कहीं पे अर्ध मगदी के रूप में प्रसिद्य थी, कहीं पे मगदी के रूप में प्रसिद्य थी, कहीं पे खस, कहीं पे ब्राचरण, कहीं पे महाराश्ट्री के रूप म पस्ञीब पसीए, अपहशीद दे अपबरंश से जब हिंदी बनी, तो वो हिंदी टूट के इन भागो, इन नामों से जानी गज़ेंगे, अगर मैं यहां पर आपसे बोलू अपहशीद ही यह आधुनिक भाशा है, कोन कोन सी भाशा है, बनी है, अपहबरंश से, तो देखिए उनमें कौन-कौन सी भाषा है, सबसे पहले नमबर एक, शोर सेनी अपभरंश, शोर सेनी अपभरंश से कौन-कौन सी बनी, पश्चिम हिंदी, राजिस्थानी, गुजराती, ये तीन भाषा हैं, पश्चिम हिंदी, राजिस्थानी, गुजराती, ये किस से बनी फिर बाद आती है अर्ध मगदी जो आपका भरण्छ है इससे कुण सी बנी है पूरवी हिंदी कुण सी बनी है दोस्तो पूरवी हिंदी नंबर छार खस से कोन सी बनी है पहाली भाशा बनी है पंजाबी भाषा बनी है और फिर बात करते हैं सात्वा जो छटा जो अमारा अपवरंश है कौन सा अपवरंश है महाराश्रीश से कौन सी बनी है मराट तो यहाँ पर आप देखेंगे छे अपवरंशों से कितनी भाषाएं बन गई है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार कितनी भाषाएं बन गई है आगी कहानी सवाज में मैं अगर मूल रूप से मैं आपको बता रहता हूँ इनमें हिंदी का है इनमें हिंदी का है तो इनमें जो हिंदी है न वो हिंदी पाँच उपभाषाओं को मिलाके कौन-कौन से उपभाषाओं पश्चिम हिंदी राजस्थानी पूर्वी हिंदी ठीक है पहाडी और बिहारी आई कहानी सवाज दो ये पाँच जो आपको दिख रही हैं उपभाषाएं कौन-कौन सी पश्चिमी हिंदी, राजिस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और बाहरी, ये पांचों मिलके हैं हिंदी ये पांचों मिलके हैं हिंदी प्रदेश आगी कहानी समझ्ण महें, इनमें समस्वें कि अगर आप पूछें कौन सी हिंदी है पश्चिम हिंदी किस अपभरंज से बनी है खाने सक्याई अगर हिंदी के आप उपभाशाय बातती हैं तो बातने आंगे 7 राजिंदानि- इन पाचों छेत्रों में इन 5 हिस्सों में आप यह देखेंगे कि हिंदी के यही मिले जुले शब्द आपको, मतलब एक जैसी शब्द आपको मिलेंगे, आप आराम सिन भाषाओं को समझ सकते हैं, अब बताओ, मतुरा के आसपास आप जाते हैं, सभी लोग हम लोग जाते हैं, tape कोई दिकत नी होती है, видео अव longtemps करें राजिस्थानी आप राजिस्थान में जाते हैं, अराम स समझ पाते हैं, राजिस्थानी भाषा भी खहता हैं पहाड़ी जो आपका हिमा चल वाला जो हिर्या है यह वाला जो पहाली वाला शेत्र यह भी आता है तो यह पांच हिंदी के भाषा के जो रूप है हमारे उप भाषा है यह इसमें आती है आगी कहा नहीं समझें दोस्तों वाल अपको ठीक है तो देखिए अभी वापस से बात करते हैं हिंदी के आदी जन्नी क्या है संस्कत किस भाषा परिवार की है भारौपी भाषा परिवार की किस उपशाखा मेंसे है हिंद इयराणी यानने इंडो इएयराणी उपभाषा में आती है इस उपभाशा से सबसे मूल भाशा सबसे पहले कौन सी बनी थी आज से पित्विस साल पहले संस्क्रत, संस्क्रत दो भाशा में बढ़े गी वैदिक और लोकिक संस्क्रत, वैदिक में मूल रूप से रिगवेद की रशना होई और कुछ इसके बाद लोकिक संस्क्रत आई जि अब बरंच या अनी भाषाओं में टूट चुके थी। अब बरंच जिन भाषाओं में टूटी वो हमारे सामदे हैं। जिन रूप में उसे हमारे लगभा, यह 11 भाषाHello । यह निकलंके आई है। मुल रूप से हिंदी का जो चेतर है तुट है। पात से हें, पश्टीम हिंदी, राजिस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और पहाडी. और अगर आब से कोई पूझे किboards आपके और हमारी हिंदी में पात आपत्वों भाष्षाव में से पूर्शया बता दो एक आपको पता हैं लगबख कब शुरू हुई हिंदी दोस्तों हमारी हिंदी शुरू ही लगबग 1000 इस वी में कब शुरू हुई आज से 1000 सल पहले सबसे पहले आती ही प्राचिन हिंदी ये का बहुत से कहा है आती ही ये आती ही आपकी 1000 से लेकर तो 1400 तक फिर आती ही आपकी सेकंड नंबर पे मद्धिकालीन हिंदी मद्धिकाल आ जाता है मद्धिकाल आपको पता है मद्धिकाल कौन सा मद्धिकाल आता है आपको पता है दिल्ली सलतनत वगर आया तीर समय ये कब से कब तक होती है 1400 से 1850 तक 1850 तक आता है और उसके बाद थर नंबर पे आती है आपकी आध्वनिकिन्दी यह आदुनिक हिंदी जब हमारे आप अंग्रेज वंग्रेज सब आ गए बढ़िया से अंग्रेजों के भी शब्द हमें बिल गए यह सुधारान की तोर पे हमने बोल दिया भई यह अस्पटाल है ना तो यह आदुनिक हिंदी में आ गई तो यह कब से शुरू होगी हमारा तीसरा अगला लेक्शर होगा हमारा उसमें हम लोग हिंदी के यह सारे पार्ट देखेंगे डेक बार पूरे लेक्शर को देख लेना पिछले वाले को भी इस वाले को भी ठीक है मिलते हैं